कि आज हम कमोड़ वीलचेर्स देखेंगे दो टाइप की हमारे पास कमोड़ वीलचेर्स एक है यू कट वाले इसमें यू कट बुलते हैं इसको इसम ये पीस है ऐसे落ो और एक होती है seat lift इसमें ये C टोटादी है अब केके करके इसमें पेहले U-Cut जैंटे है इसको U-Cut क्यों कहते हैं इसमें ये पीस निकल जाता है यह पीस यू शेप में है और इसको अगर आपको कमोड यूज करना इसके साथ में इसका पॉक्ट इसके साथ हाता है ऑसे आप स्लाइड पिशन को इसके ओपर बिठा के आप यूज कर सकते हैं और इसको निकाल के कर सकते क्लीन करने के लिए ले जा सकते यह को फोल्डिंग विल्चेर है इसको फोल्ड करने के लिए आप इसका ये सीट ऐसे उठा लिजे ये जो इसके लगे हुए हैं, इसके पती इसमें लगी हुई है, इससे ये इसके उपर बैठ जाती है, इसको फोल्ड करने के लिए, इसमें ये दो रसी लगी हुई है, इधर भी है, इसको पकड़ के उपर की तरफ थीचेंगे, ये फोल्ड हो जाती है, अब आप इसको कैरी करके ले जा सक इसको खोलने के लिए इसको थोड़ा सा खुल के यहां से प्रेस करेंगे यह खुल जाता है खोल के वापिस इसमें सीट लगाएंगे और जब आपको पॉट यूज नहीं करना है वैसे बैट के पेशन को कहीं इदर आगे पीछे ले जाना है कि मूब करना पेशन को उस टाइम में आप यह लगा देंगे तो यह सीट एक वन पीस बन जाएगा पेशन को बिठाने के लिए पहले पेशन को इसमें बिठा देजें बिठा के फिर फूrence ड्रेक्ट होपन करना है और पेशन्ट को ले जा सकते हैं इसको पेशन्ट खुद भी चला सकता है इसमें ये ब्लैक कलर के रिंग्स जो लगे हैं ये दोनों तरफ इससे पकड़के चला सकते हैं और इसमें यह जब patient को उठाना है तो patient के पाउं हटा के footrest को fold कर दिजे और फिर patient को उठाना है पहले भी जैसे बताया था footrest खोल के इसके ऊपर patient को नहीं चढ़ाना है या patient बैठा हुआ है तो footrest के ऊपर चढ़के नहीं उठना है patient को पेट्रेस पहले close करना है, फिर patient के उठाना है. इस में हाथ में brake नहीं है, फिर देहने के लिए लीवर को बहर की तरफ पुश करेंगे, यह यह लॉक repeats do तो पेशन भी ठाके अगर आप इसको लॉक करना चाहते हैं तो लॉक भी कर सकते हैं, रिलीस करने के लिए वापिस इस तरफ पुल करेंगे, तो यह रिलीस हो जाएगा, तो यह है हमारी यू कट विलचेर, अब देखते हैं, सीट लिफ्ट विलचेर, यह सीट लिफ्ट बैट के पेशन पॉट यूज कर सकता है, इसका फाइदा यह रहता है, कि जैसे इसमें यू कट है, इस पर बैट के पेशन यूज करेगा, तो यह सीट वगएरा गंदा होने का चांस रहता है, और उसी पर बैट के पेशन को गुमना है, इसमें क्या रहता है, कि इसमें यह शट जाती है तो गंदा नहीं होता है यह यह ले सकते हैं अब बाकी से में कमोड लगाने का तरीका दूचे जो इसमें पॉट है वैसे ही लगेगा स्लाइड होके स्लाइड होके निकाल करें है यह ज लगती है यह यह से निकाल सकते हैं और फॉल्ड करने के लिए वैसे है यह इसमें ये रिबन लगे हुए हैं इसको पकड़के ऊपर करेंगे तो ये फोल्ड होगे इसको कर सकते हैं खोलने के लिए वैसे इसको खोल के यहां से पुश करेंगे तो ये खोल जाता है अब शीट ऐसी इसमें लग जाएगी जैसे उसमें लगाई है अब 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 प्रेस बी बिलकुल सेम है इसमें आप पुइंट की ये गल्क्रो स्ट्रिप मिलती है अब की पेशन के जो पाऊं है पीछे की तरफ ना चले जाएं इसमे दोनों में मिलेगी आपको कि इसमें भी है और पीछे सीट में एक पॉकेट भी है दोनों इसमें भी पीछे पॉकेट है कुछ समान में आप रखना चाहें तो इसमें रख सकते हैं कि यह हमारी दोनों टाइप की कमोट शियर्ज है यू कट एंड सेटलिफ्ट थाइंक यू